आज बताएँगे कि काला कुत्ता पालना कैसा होता है, शुभ होता है या अशुभ होता है। तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। कुत्ता वफादार होने के साथ साथ आने वाले खतरे को पहले ही भांप लेता है और अपने मालिक को पूर्व में ही किसी तरह की अनहोनी के संकेत अलग तरह तरह के इशारों के ज़रिए देता है। अक्सर हम देखते हैं कि लोग घर में काले कुत्ते को पालते हैं। मान्यता है कि घर में काला कुत्ता पालना शुभ होता है। काले कुत्ते को शनिदेव का वाहन माना जाता है, इसलिए लोग शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए भी काला कुत्ता पालते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि जहां काला कुत्ता होता है वहां नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती। भगवान काल भैरव का सेवक। शास्त्रों के अनुसार काला कुत्ता भगवान काल भैरव का सेवक है और कुत्ते को भोजन कराने से भैरव बाबा प्रसन्न होते हैं। यह भी मान्यता है कि कुत्ते को प्रसन्न रखने से भैरव बाबा यमदूत को भी आसपास नहीं फटकने देते हैं। अगर आपको संतान सुख में बाधा है तो इसके लिए भी काला या सफ़ेद कुत्ता पालना चाहिए। यह संतान के स्वास्थ्य के लिए भी शुभ माना जाता है। काले कुत्ते को रोटी खिलाने से कर्ज से मुक्ति मिलती है। मालिक पर आने वाले संकट को खुद ले लेता है। ऐसा माना जाता है कि कुत्ता अपने मालिक पर आने वाले संकट को अपने ऊपर ले लेता है। काला कुत्ता प्रेत बाधा से भी मुक्ति दिलाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काले कुत्ते को रोटी खिलाने से काल सर्प दोष और अन्य पीड़ादायक दोष समाप्त हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि काला कुत्ता पालने से आपका रुका हुआ धन आने लगता है, आर्थिक तंगी दूर हो जाती है और बिजनेस, व्यापार और आपके कार्य क्षेत्र में सफलता और उन्नति में काला कुत्ता मददगार होता है।